Decoded चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, साहित्य का उद्देश्य निबंध यह 1936 में प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम अधिवेशन लखनऊ में प्रेमचंद द्वारा दिया गया अध्यक्षीय भाषण है। यह सम्मेलन हिंदी साहित्य के इतिहास में स्मरणीय घटना है। उनके अनुसार जो कुछ लिख दिया जाए वह सब साहित्य नहीं होता, बल्कि प्रेमचंद जी का कहना है कि साहित्य उसी रचना को कहेंगे जिसमें कोई सच्चाई प्रकट की गई हो, जिसकी भाषा प्रौढ़, परिमार्जित और सुंदर हो और जिसने दिल और दिमाग पर असर असर डालने का गुण हो। दोस्तों, प्रेमचंद के अनुसार जीवन की आलोचना ही साहित्य का प्रथम उद्देश्य है, इसलिए वही साहित्य प्रभाव उत्पन्न कर सकता है जो जीवन की सच्चाइयों का दर्पण हो। तो मेरे बहुत से विद्यार्थियों के अनुरोध पर हम पहले भी साहित्य का उद्देश्य निबंध के गद्यांशों की व्याख्या पर चर्चा कर चुके हैं। आज फिर हम इस निबंध के दो गद्यांशों की सप्रसंग व्याख्या पर चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपना आज का अध्याय और जानते हैं साहित्य का उद्देश्य निबंध के गद्यांशों की व्याख्या। सबसे पहले मैं अपना गद्यांश पढ़ूंगी, उसके बाद हम उसका प्रसंग जानेंगे। प्रसंग में हम देखेंगे कि जो हम अवतरण, जो भी पंक्तियां हैं वो हमें किस आ, किस पुस्तक से या किस उस का जो नाम है वो लिखना होता है। साथ ही साथ हमें उसके लेखक का नाम लिखना होता है और व्याख्या में हमें दिए गई पंक्तियों को विस्तार से समझाकर लिखना होता है। और विशेष में हम ये लिखते हैं कि जो गद्यांश था वो हमें उसमें लेखक विशेष तौर पर क्या कहना चाहता है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपना आज का अध्याय और जानते हैं साहित्य का उद्देश्य निबंध के गद्यांशों की व्याख्या। पहला गद्यांश है, भाषा को साध्य ना मानकर साधन मानते हैं जो संप्रेषण का कार्य करती है। वे कहते हैं भाषण साधन है, साध्य नहीं। अब हमारी भाषा ने वह रूप प्राप्त कर लिया है कि हम भाषा से आगे बढ़कर भाव की ओर ध्यान दें और इस पर विचार करें कि जिस उद्देश्य से यह निर्माण कार्य आरंभ किया गया था वह क्यों कर पूरा हो। वही भाषा जिसमें आरंभ में बागो बहार और बेताल पच्चीसी की रचना की सबसे बड़ी साहित्य सेवा थी, अब इस योग्य हो गई है कि उस, जिस उसमें शास्त्र और विज्ञान के प्रश्नों की भी विवेचना की जा सके और यह सम्मेलन इस सच्चाई की स्पष्ट स्वीकृति है। भाषा बोलचाल की भी होती है और लिखने की भी। बोलचाल की भाषा तो मीर अम्मान अम्मन और लालू लाल के जमाने में भी मौजूद थी, पर उन्होंने जिस भाषा की दाग बेल डाली, वह लिखने की भाषा थी और वही साहित्य है। बोलचाल से हम अपने करीब के लोगों पर अपने विचार प्रकट करते हैं, अपने हर्ष शोक के भावों का चित्र खींचते हैं, लेकिन और वही साहित्यकार वही काम लेखनी द्वारा करता है। तो दोस्तों, ये हमने गद्यांश पढ़ा। अब हम इसकी प्रसंग को जानते हैं। जो ये पंक्तियाँ हैं वो प्रेमचंद द्वारा रचित निबंध साहित्य का उद्देश्य से ली गई है। यह निबंध उनके दिए गए भाषण का ही एक रूप है, जो उन्होंने लखनऊ में बने प्रगतिशील लेखक संघ की अध्यक्षता करते हुए व्यक्त किए थे। इस लेख में प्रेमचंद ने साहित्य संबंधी अपने विचारों को व्यक्त किया है और यह बताने का प्रयास किया है कि साहित्य वस्तुतः जीवन की आलोचना है और उसकी भाषा कैसी होनी चाहिए। चलिए दोस्तों, अब हम जानते हैं इस गद्यांश की व्याख्या को। प्रस्तुत पंक्तियों में प्रेमचंद साहित्य के कथ्य और भाषा के संबंध में अपने विचार स्पष्ट करते हुए कहते हैं कि भाषा साधना है, साध्य नहीं। जो लोग भाषा को चमत्कार रूप में लेकर साहित्य को गौरव प्रदान करना चाहते हैं, वे वस्तुतः नहीं जानते कि भाषा मात्र माध्यम है। प्रेमचंद का कहना है कि अब हमारी भाषा ने वह रूप प्राप्त कर लिया है कि अब हमें भाषा से आगे बढ़कर भावों पर ध्यान देना चाहिए। हमें इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि साहित्य जिस उद्देश्य से लिखा जा रहा है वह सही हो, उसकी भाषा भी वैसी ही हो, अर्थात विषय वस्तु के अनुरूप ही भाषा होनी चाहिए। जैसे बागो बहार और बेताल पच्चीसी के समय जो भाषा थी वही भाषा उनके काव्य रचना को महान बनाती थी। लेकिन दोस्तों, अब समय बदल गया है, अब शास्त्र और विज्ञान आ गए हैं, इसलिए भाषा भी बदलनी होगी। वास्तव में भाषा बोलचाल की होती है और इसका प्रयोग अमीर अम्मन और लल्लू लाल ने खूब किया और उसी बोलचाल की भाषा को ही लिखने की भाषा भी बनाया और वही साहित्य है। जैसे हम बोलचाल की भाषा से अपने भावों और विचारों को चित्रात्मक रूप में दूसरे तक पहुंचाते हैं, यही काम लेखनी के द्वारा साहित्यकार भी करता है। अगर लेखक ऐसा करे तो उसका काव्य, उसका साहित्य सदियों तक लोग पढ़ेंगे और वह रचना सबको प्रभावित भी करे, करेगी। यानी कि प्रेमचंद के अनुसार साहित्य की भाषा सरल, सहज और जनसाधारण को समझ में आनी आने वाली होनी चाहिए, लेकिन साथ ही साथ ऐसी भाषा होनी चाहिए जो परिमार्जित हो, प्रौढ़ भाषा का प्रयोग अपने साहित्य में करना चाहिए और जीवन की सच्चाइयों को हमें भाषा के माध्यम से अपने साहित्य में उकेरना चाहिए, वही सच्चा साहित्य है। अब इसमें गद्यांश में विशेष तौर पर लेखक क्या कहना चाहते थे कि कहानी में भाषा के संबंध में विचार प्रकट किए हैं। विश्लेषणात्मक शैली और बोलचाल की भाषा का प्रयोग लेखक ने किया है। चलिए दोस्तों, अब हम अपना दूसरा गद्यांश पढ़ते हैं। काव्य और साहित्य का उद्देश्य हमारी अनुभूतियों की तीव्रता को बढ़ाना है, पर मनुष्य का जीवन केवल स्त्री पुरुष प्रेम का जीवन नहीं है। क्या वह साहित्य है जिसका विषय श्रृंगारिक मनोभावों और उनसे उत्पन्न होने वाली विरह व्यथा, निराशा आदि तक ही सीमित हो, जिसमें दुनिया और दुनिया की कठिनाइयों से दूर भागना ही जीवन की सार्थकता समझी गई हो, हमारे विचार और भाव संबंधी आवश्यकता को पूरा कर सकता है। श्रृंगारिक मनोभाव मानव जीवन का एक अंग मात्र है और जिस साहित्य का अधिकांश इसी से संबंध रहता हो, वह उस जाति और उस युग के लिए गर्व करने की वस्तु नहीं हो सकता और ना ही उसकी सुरुचि का प्रमाण भी हो सकता है। तो दोस्तों, अब हम इसके प्रसंग को जानते हैं। ये जो पंक्ति हमने पढ़ी, ये प्रेमचंद द्वारा रचित निबंध साहित्य का उद्देश्य से ली गई है। यह निबंध वही जो हमने पिछले गद्यांश के लिए लिखा, यह निबंध वस्तुतः उनके दिए गए भाषण का ही रूप है, जो उन्होंने लखनऊ में बने प्रगतिशील लेखक संघ की अध्यक्षता करते हुए इस अधिवेशन में व्यक्त किया था। इस लेख में प्रेमचंद ने साहित्य संबंधी अपने विचारों को व्यक्त किया है और यह बताने का प्रयास किया है कि साहित्य वस्तुतः जीवन की आलोचना है और उसकी भाषा कैसी होनी चाहिए। चलिए दोस्तों, अब हम इसकी व्याख्या को समझ लेते हैं। इन पंक्तियों में प्रेमचंद साहित्य का उद्देश्य स्पष्ट करते हुए कहते हैं कि साहित्य का उद्देश्य हमारी अनुभूतियों को तीव्र करना है। मनुष्य का जीवन केवल स्त्री पुरुष के प्रेम का जीवन नहीं है, बल्कि जीवन के विविध आयाम हैं। उन पक्षों को लेकर भी साहित्य का निर्माण होना चाहिए। अभी तक केवल काल्पनिक और प्रेम सौंदर्य के साहित्य पर ही लेखनी चल रही थी, लेकिन उनका मानना है कि साहित्य के लिए मनुष्य के जीवन से जुड़े विभिन्न पहलू हैं। वे कहते हैं कि श्रृंगारिक मनोभाव और उनसे उत्पन्न होने वाली विरह व्यथा या निराशा या जीवन दुनिया से दूर भागने, पलायन करने का काव्य है। ऐसा साहित्य एक तरफा साहित्य होता है। प्रेमचंद के अनुसार साहित्य वह है जो हमारे विचारों और भावों को उसकी आवश्यकता को पूरा कर सके। श्रृंगारिक मनोभाव मानव जीवन का केवल एक अंग मात्र है। हम उसकी अवहेलना नहीं करते, लेकिन केवल वही साहित्य का एकमात्र लक्ष्य नहीं है। साहित्य वह अच्छा है जो उस जाति और युग के लिए गर्व करने की वस्तु हो और वह समाज के लिए प्रमाण बन सके। यानी कि प्रेमचंद ने इस गद्यांश में बताया है कि सिर्फ़ स्त्री पुरुष के प्रेम के सौंदर्य को और उनके श्रृंगार को ही वर्णन करके लिखना साहित्य नहीं है। साहित्य इससे आगे बढ़कर है, जीवन की सच्चाइयों को अवगत कराने वाला ही सच्चा साहित्य माना जाता है। चलिए दोस्तों, ये हमने जानी इस गद्यांश की व्याख्या। अब लेखक इसमें विशेष तौर पर क्या कहना चाहते हैं, इस पर भी एक सरसरी सी नजर डाल लेते हैं।
कहानी में कथ्य और भाषा के संबंध में विचार हैं। विश्लेषणात्मक शैली और बोलचाल की भाषा का प्रयोग किया गया है। प्रेमचंद साहित्य की सच्ची परिभाषा इसमें देते हैं। रामचंद्र शुक्ल के अनुसार साहित्य जनता की चित्तवृत्ति का सचित्र प्रतिबिंब है और बालकृष्ण भट्ट के अनुसार साहित्य जन समूह के हृदय का विकास है। साथ ही साथ साहित्य समाज के लिए उपादेय होना चाहिए, यानी कि समाज की जो जानकारी है वह बढ़ाने वाला होना चाहिए और उसको समाज को उसके साहित्य से समाज की सच्ची जानकारी मिल सके, जीवन क्या है, जीवन की क्या सच्चाइयाँ हैं, उन सब के बारे में उसको साहित्य के द्वारा जानकारी मिल सके, तभी एक साहित्य एक श्रेष्ठ साहित्य बन सकता है। ये कहना है लेखक प्रेमचंद का। तो दोस्तों, ये हमने जानी प्रेमचंद के जो साहित्य का उद्देश्य निबंध के दो गद्यांशों की सप्रसंग व्याख्या। हिंदी भाषा के और भी प्रमुख विषयों पर हम आगे के अध्याय में समय समय पर चर्चा करते रहेंगे। लेकिन दोस्तों, उसको सुनने के लिए आपको मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना होगा। साथ ही दोस्तों, आप अपने मन में उठने वाले किसी भी प्रश्न को कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं शीघ्र ही उसका उत्तर देने की कोशिश करूंगी। दोस्तों, आपसे एक प्रार्थना है कि जब भी आप प्रश्न पूछते हैं तो उसको साफ अच्छे तरीके से ही लिखिए, क्योंकि कुछ ऐसे शब्द लिखे जाते हैं जिनका अर्थ समझना ही मुश्किल हो जाता है। तो दोस्तों, कृपया करके अपने प्रश्न पूछते समय इन बातों का ध्यान रखिए। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।